केबिनेट में मेरे सहयोगी स्रीजी किशंडेडी जी, मिनाक्षि लेखी जी, अर्द्युन राम्मेग्वाल जी, लुव म्यूजियम के निर्देशक मैनुवर रबाते जी, दुनिया के अलग-अलग देशों से आए अतिजिगण, अन्य महनुभाव, देवी और सज्जनों, आप सभी को इंटरनेशनल म्यूजियम दे की बहुत-बहुत सुपकामना है। आज यहाँ म्यूजियम बलके दिग्गत जुटे हुए है। आज का यह अवसर इसलिए भी खास है, क्योंकि भारत अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे होने के लक्ष उपलक्ष में, अम्रित महोत्सव मना रहा है। इंटरनेशनल म्यूजियम एक्सपो में भी इतिहास के अलग-अलग ध्याय आधुनिक टेक्निक से जुड़कर जीवन्त हो रहे हैं। जब हम किसी मूजियम में जाते हैं, तो ऐसा मैसूस होता है, जैसे बीते हुए कल से, उस दौर से हमारा परिचे हो रहा है, हमारा साक्षातकार हो रहा है। मूजियम में जो दिखता है, वो तथ्यों के आधार पर होता है, प्रत्यक्षव होता है, एविडेंस बेश होता है। मूजियम में हमें एक और अतीत से प्रेणाय मिलती हैं, तो दूसरी और बविश्य के प्रतिये अपने कर्दवियों का बोध भी होता है। आपकी जो थीम है sustainability and well-being वो आज के विश्व की प्रात्विकताओं को हाइलाइट करती हैं और इस आयोजन को और ज्यादा प्रासंगिक बनाती हैं मुझे विश्वास है आपके प्रयास संग्रहालयों में युवा पीड़ी की रूची को और बढ़ाएंगे उन्हें हमारी धर्वरों से परिचित कराएंगे मैं आप सभी का इन प्रयासों के लिए अभिनद्र करता हूँ यहां आने से पहले मुझे कुछ पल विज्यम में बताने का आउसर मिला हमें कही कारकमों में जाने का आउसर आता है सरकारी गेर सरकारी लेकिन मैं कह सकता हूँ कि मन पर प्रभाव पैदा करने वाला पूरा प्लानिंग उसका एक्जेकुशन और सरकार भी सुन्चाई के काम कर सकती है जिसके लिए बहुत गर्व होता है वैसी व्यवस्ता और मैं मानता हूँ कि आज का यह अउसर भारत के मुजियम की दुनिया में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट लेकर के आएगा ऐसा मेरा पक्का विश्वास है साथियों गुलामी के सैंकडो वर्षों के लंबे कालखंडे भारत का एक नुक्षान ये भी किया कि हमारी लिखीत अलिखीत बहुत सारी धरोहर नश्ट कर दिये गई कितनी ही पांडूली प्या कितने ही पुस्तका रहे गुलामी के कालखंड में जला दिये गए तबाह कर दिये गए ये सिर्फ भारत का नुक्षान नहीं हुआ है ये पुरी दुनिया का पुरी मानवजात का नुक्षान हुआ है दुर्भाग्य से आजहादि के बाद अपनी धरोहरों को सवक्षित करने के जो प्रयास होने चाहिए थे वो उतने हो नहीं पाए लोगों में धरोहरों के प्रती जागुरुक्ता की कमी ने इक शती को और ज़्यादा बढ़ा दिया और इसलिए आजहादि के अमरितकाल में भारत ने जिन पंच प्राणों की गोश्णा की है उनमें प्रमूख है अपनी विरासत पर गर्व अमरित महोत्सों में हम भारत की धरोरों को समरक्षित करने के साथ ही नया कल्चरल इंफ्रास्रक्चर भी बना रहे हैं देश के इन प्रयासों में स्वतंत्रता संग्राम का इत्यास भी है और हजारों वर्षों की सांस्कृतिक बिरासत भी है मुझे बताया गया है कि आपने इस आयोजन में लोकल और रूरल मुजियम पर विशेश महत्व दिया है भारत सरकार भी लोकल और रूरल मुजियम को समरक्षित करने के लिए एक विशेश अभ्यान चला रही है हमारे हर राज्य, हर खेत्र और हर समाज के इत्यास को समरक्षित करने के प्रयास किये जा रहे है हम स्वाधिनता संग्राम में अपनी ट्राइबल कम्यूनिटी के योगदान को अमर बनाने के लिए दस विशेश मिज्यम्स भी बना रहे हैं मैं समझता हूँ कि पूरे विश्व में एक ऐसी अनूठी पहल है जिसमें ट्राइबल डाइवर्सिटी की इतनी व्यापक जलक दिखने वाली है नमक सत्यांगर के दौरान मात्मा गांधी जिस पत पर चले थे उस दांडी पत को भी समरक्षित किया गया है जिस ठान पर गांधी जी ने नमक कानुन तोड़ा था वहाँ आज एक भव्य मेमोरियल बना हुआ है आज देश और दुनिया से लोग दांडी कुटी देखने गांधी नगर आते हैं हमारे संविधान के मुख्य सिल्पी बावासाब अमबेड करका जहां महापरी निर्वान हुआ वो स्थान दस्वकों से बदहाल था हमारी सरकार ने स्थान को दिल्ली में पांच अलिपूर रोड को नेशनल मेमरियल में परिवर्तित किया है बाबा साब के जीवन से जुड़े पंचतीर्थ महु में जहां उंका जन्म हुआ लंदन में जहां वो रहे नाकपूर में जहां उन्होंन दिक्षाली मुंबई की चैत्यभूमी जहां उनकी समादी है ऐसे स्थानों का भी विकास किया जा रहा है भारत की पांसो अस्सी से जादा रियासतों को जोडने वाले सर्दार साब की गगन चुम्बी प्रतिमा स्थेची अफ यूनिटी आज देश का गवरों बनी हुई है स्थेची अफ यूनिटी के भीतर भी एक म्यूजियम बना हुआ है चाहे पंजाब में जलियावला बाग हो गुजरात में गोविन गुरुजी का स्मारक हो यूपी के वारानसी में मान महल मुजियम हो गोवा में मुजियम अफ क्रिश्चन आर्ट हो ऐसे अनेक स्थानों को समरक्षित किया गया है मुजियम से जुड़ा एक और अनूठा प्रयाद भारत में हुआ है हमने राजधानी दिल्ली में देश के सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों की यात्रा और ये गुदान को समरक्षित पीम मुजियम बनाया है आज पूरे देश से लोग आकर पीम मुजियम में आजधी के बाद की भारत की विकास यात्रा के साक्षी बन रहे है मैं यहाँ आए अपने अतितियों से विशेस आगर करूँगा कि एक बार इस मुजियम को भी अवश्य देखें साथियों जब कोई देश अपनी विरास्त को सहेजना शुरू कर देता है तो उसका एक और पक्ष उभर कर सामने आता है यह पक्ष है दूसरे देशों के साथ सम्मंदों में आत्मियता जैसे कि भगवान भुद्ध के महा परिनिर्वान के बार भारत ने उनके पवित्र अवशेसों को पीडी दर पीडी समरक्षित किया है और आज वो पवित्र अवसेस भारती नहीं दुनिया के करोणों बवद्ध अनुयाईयों को एक साथ जोड रहे हैं अभी पिछले वर्स ही हमने बुद्ध पुर्णिमा के अवसर पर चार पवित्र अवसेसों को मंगोलिया भेजा था वो अवसर पूरे मंगोलिया के लिए आस्ता का एक महापर्व बन गया था बुद्ध के जो रेलिक्स हमारे प्रणोसी देश रिनका में है बुद्ध पुर्णिमा के अवसर पर उन्हें भी यहां कुशिनगर लाया गया था ऐसे ही गोवा में सेंट क्वीन केटेवान के पवित्र अवसेसों की दरोहर भी भारत के पास समरक्षित है मुझे आध है जब हमने सेंट क्वीन केटेवान के रेलिक्स को जॉर्जिया भेजा था तो वहां कैसे राष्ट्रिय परवका माहुल बन गया था उस दिन जॉर्जिया ने अनेकों नागरी को वहां के सड़कों पर एक बड़ा मेले जैसा महुल हो गया था पड़े थे यानि हमारी विरासत के बैश्विक एकता के वर्ल यूनिटी का भी सुत्रधार बनती है और इसलिए इस विरासत को संजाने संजाने वाले हमारे मुजियम्स की भूमी का भी और ज्यादा बढ़ जाती है साथियों जजम परिवार में साधनों को आने वाले कल के लिए जोडते हैं वैसे ही हमें पूरी पृत्वी को एक परिवार मान कर अपने संजाधनों को बचाना है मेरा सुझाव है कि हमारे मुजियम्स इन वैस्विक प्रयासों में एक्ट्व पार्टिसिपर्स बढ़े हैं हमारी धर्ती ने बीती सद्यों में कई प्राकृतिक आपदाय जेली हैं इनकी स्मुर्तियां और निशानिया आज भी मौझूद है हमें जादा से जादा मुजियम इन निशानियों की इन से जुड़ी तश्वीरों की गैलेरी के दिशा में सोचना चाहिए हम अलग अलग समय में धर्ती की बदलती तश्वीर का चित्रन भी कर सकते हैं इससे आने वाले समय में लोगों में परियावरण के प्रति जागरुपता बढ़ेगी मुझे बताया गया है कि इस एक्ष्पो में गैस्टरवंग एक्स्पिरियेंस के लिए भी स्पेस बनाया गया है यहां आयृवेद और मिलेट्स स्री अन्न पर आथारित बिंजनों का अनुभवी लोगों को मिलेगा भारत के प्रयासों से अईरुवेद और मिलेड श्री अन्न दोनों ही इन दिनों एक ग्लोबेल मुविमेंट बन चुके हैं हम श्री अन्न और अलग-अलग बनस्पत्यों के हजारों वर्ष की आत्रा के आधार पर भी नए मुजियम बना सकते हैं इस तरह के प्रयास इस नौलेज सिस्टिम को आने वाली पीडियों तक पहुचाएंगे और उन्हें अमर बनाएंगे साथियों इन सभी प्रयासों में हमें सफलता तभी मिलेगी जब हम अईतिहासिक बस्तुओं के समुरक्षण को देश का स्वभाव बनाएं अब सवाल है कि अपनी धरोरों का समुरक्षण देश के सामान्य नागरी को स्वभाव बनेगा कैसे मैं एक छोटा सा उदान देता हूं क्यों न भारत में हर परिवार अपने घर में अपना एक पारिवारी संग्रा लए बनाएं गर के ही लोगों के विशे में अपने परिवार की जानकारिया इसमें घर की घर के बुजूर्गों की पुरानी और कुछ खास चीजें रखी जा सकती है आज आप जो एक पेपर लिखते हैं वो आपको सामाने लगता है लेकिन आपकी लेखने में वही कागज का टुकणा तीन चार पीडी के बाद एक इमोशनल प्रपर्टी बन जाएग ऐसे ही हमारे स्कूलों को भी हमारे भिने-भिने संस्थानों और संग्रणों को भी अपने-पने मुजियम जुरूर बनाने चाहिए देखिए का इसे कितनी बड़ी और एतियासिक पुझी भविश के लिए तयार होगी जो देश के विविन्द शहर है वो भी अपने हां सीटी मुजियम जैसे प्रकलकुपों को आधुनिक स्वरूप में तयार कर सकते हैं इसमें उन शहरों से जुड़ी अहतियासिक बस्तुएं रख सकते हैं विविन्द पंथों में जो रिकॉर्ड रखने की पुरानी परंपर हम देखते हैं वो भी हमें इस दिशा में काफी बतत करेगी साथियों मुझे खुशी है कि मुजियम आज युवाओं के लिए सिर्फ एक विजिटिंग प्लेस ही नहीं बलकि एक केरियर आप्शन भी बन रहे हैं लेकिन मैं चाहूंगा कि हम अपने युवाओं को केवल मुजियम वरकर्स के दुरस्टे से ना देखे हिस्ट्री और आर्किटेक्ट्चर जैसे विश्वों से जुड़े युवाओं ग्लोबल कल्चरल एक्षेन के मिडियम बन सकते हैं यह युवाओं दूसरे देशों के में जा सकते हैं वहां के युवाओं से दुनिया के अलग कल्चर के बारे में सीख सकते हैं भारत के कल्चर के बारे में उन्हें बता सकते हैं, इनका अनुभव और अतीच से जुड़ाव अपने देश की विरासत के समरक्षन के लिए बहुती प्रभावी सिद्ध होगा। साथियों, आज जब हम साजी विरासत की बात कर रहे हैं, तो मैं एक साजी चुनोती का भी जिक्र करना चाहता हूँ, ये चुनोती हैं कलाकृतियों की तसकरी और एप्रोप्येशन, भारत जैसे प्राचिन संस्कृति वाले देश, सेक्ड़ों वर्स से इसे जूज रहे हैं, आजाथि के पहले और आजाथि के बाद भी, हमारे देश से अनेको कलाकृतिया अनधिकल तरीके से भार ले जाई गई, हमें इस तरह के अपराच को रोकने के लिए मिलकर काम करना होगा, मुझे खुशी है कि आज दुनिया भर में भारत की बढ़ती साख के बीच, अब विबिन देश भारत को उसकी धरोहर लोटाने लगे हैं, बनारत से चोरी हुई मा अन्पुर्णा की मुर्ती हो, गुजरात से चोरी हुई महिसासुर मर्दिनी की प्रतिमा हो, चोल सामराज्य के दौरान निर्मित नतराज की प्रतिमाएं हो, गुर्गोविन सीजी के नाम से सुसोबित तलवार हो, पिछले नौ साल में ही करीब दो सो चालीस प्राचीन कलाकृतियों को भारत वापिस लाया गया है जबकि उसके पहले कई दसोंकों तक यह संख्या बीस भी नहीं पहुँची थी इन नव वर्सों में भारत से सांथकृति कलाकृतियों की तसकरी भी काफी कम हुई है मेरा दुनिया भर के कलापार्खियों से आगर है विशेशकर मुजियम से जुड़े लोगों से अपीर है कि इस खेत्र में सहयोग को और बढ़ाएं किसी भी देश के किसी भी मुजियम में कोई ऐसी कलाकृति नहीं हो जो अनएथिकल तरीके से वहाँ पहुँची हो हमें सभी मुजियम के लिए इसे एक मॉरल कमिट्मेंट बनाना चाहिए चाहतियो मुझे भी स्वास है हम अतीज से जुड़े रहकर बविश के लिए नए आइडियाज पर इसी तरह काम करते रहेंगे हम विरासत को सह जेंगे भी और नई विरासत का निर्मान भी करेंगे इसी कामना के साथ आप सभी का रजय से बहुत बहुत धन्यवाद